नमस्कार शिक्षार्थियों, योग शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रम में आपका स्वागत है। शिक्षार्थियों, आपने अभी तक इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में दो यूनिट का अध्ययन किया है, जिसमें आप योग, एक परिचय, यौगिक ग्रंथ और अष्टांग योग के विषय में पढ़ चुके हैं। अष्टांग योग में आपने अपने जो महर्षि पतंजलि ने योग सूत्र में वर्णित किए हैं आठों अंग, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। इन आठ अंगों को आपने पढ़ा, आपने जाना और आपने ये भी जाना कि जीवन में ये कितने महत्वपूर्ण हैं। यदि वास्तव में हम देखें तो प्रथम दो अंग यम और नियम, ये दोनों ही हमारे जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। इन दोनों अंगों के आधार पर मनुष्य को समाज में, राष्ट्र में जीवन जीने की एक संस्कृति प्राप्त होती है। किस तरह से मनुष्य अपना जीवन जिए उसको ये जानकारी मिलती है और सुखमय जीवन, आनंदमय जीवन जीने के लिए मनुष्य को एक मार्ग प्राप्त होता है। ये मार्ग कहाँ से प्राप्त हुआ? जैसा कि नाम से आज का जो हमारा यूनिट है यौगिक संस्कृति, नाम से ही आप समझ रहे होंगे कि यौगिक संस्कृति का तात्पर्य क्या है। यौगिक यानी हमारे ऋषि मुनियों से योग के माध्यम से जो सिद्धांत हमें प्राप्त हुए, जो हमारी रीति रिवाजों में समाहित हुए, उस कल्चर को हमने एडॉप्ट किया और उसका नाम दिया यौगिक संस्कृति। यौगिक संस्कृति के आधार पर यदि हम बात करें तो हर मनुष्य को ये जानने का पूरा उसका अधिकार है कि किस तरह से वो अपने जीवन को जिए। यौगिक संस्कृति का लक्ष्य क्या है, आप इस बारे में यदि जानना चाहें तो निश्चित रूप से एक आंसर मिलता है, एक रिप्लाई आता है कि मानव जीवन को आनंदमय जीवन जीने के लिए, संपूर्णता प्राप्त करने के लिए यौगिक संस्कृति का लक्ष्य है। मानव अपने जीवन में ठीक से जिए, एक निश्चित सिद्धांतों के साथ जिए, समाज में सबके साथ चले, यही यौगिक संस्कृति का अपना लक्ष्य है।
संस्कृति शब्द की यदि हम बात करें तो संस्कृति शब्द का मूल अर्थ है साफ या परिष्कृत करना। संस्कृति सामाजिक अंतःक्रियाओं एवं सामाजिक व्यवहारों के उत्प्रेरक प्रतिमानों का समुच्चय है। इस समुच्चय में ज्ञान, विज्ञान, कला, आस्था, नैतिक मूल एवं प्रथाएं समाविष्ट होती हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि भारतीय संस्कृति में श्रेष्ठ जीवन जीने के लिए दर्शन है। कैसे मनुष्य को जीना चाहिए, किस तरह से वो अपना जीवन जिए, इसके लिए हमारे संस्कृति में एक विस्तार मिलता है। इसमें यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम पुरुषार्थ की बात करते हैं, जो हमारी संस्कृति के अंग हैं। पुरुषार्थ क्या है? पुरुषार्थ शब्द का अर्थ पुरुष अथयते, अर्थात मनुष्य जिसकी याचना करे, याचना किसकी करे? उस वस्तु की जिसकी इच्छा है। इसीलिए मनुष्य को जिसको पाना है उसके लिए यदि प्रार्थना करता है, याचना करता है, उसी को पुरुषार्थ कहते हैं। पुरुषार्थ मानव जीवन का दर्शन एवं अभिव्यक्ति है। जीवन की सभी संभावनाओं, कामनाओं, आकांक्षाओं को लेकर आत्मस्वरूप की प्राप्ति तक सभी कार्य पुरुषार्थ के द्वारा संभव होते हैं। मनुष्य जन्म मिलने के बाद पुरुषार्थ की साधना के द्वारा जीवन को संभाल सकता है, उसको बना सकता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम कई बार भाग्य के ऊपर छोड़ते हैं। भाग्य तो प्रारब्ध है। यदि हम बात करें तो जीवन में यदि हम पुरुषार्थ करते हैं, हम अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए आगे बढ़ते हैं, तो भाग्य हमारे पुरुषार्थ के अधीन हो जाता है। पुरुषार्थ व्यक्ति ही का सौभाग्य है, संपदा है, सम्मान प्राप्त कराता है पुरुषार्थ। समृद्धि और संपन्नता पुरुषार्थ करने वाले मनुष्य को ही प्राप्त होती है। मनुष्य के जीवन का परम लक्ष्य क्या है? यदि हम एकांत में बैठ कर के कभी विचार करें, क्योंकि हम अपनी इस जीवन से जो भाग दौड़ वाली हमारी जीवन शैली है, इससे बाहर ही नहीं निकल पाते, इतना सोचने का मौका कभी नहीं मिलता। यदि हम वास्तव में सोचें कि आखिर मनुष्य के जीवन का परम लक्ष्य क्या है, हम क्या चाहते हैं, तो एक उत्तर आएगा, कुछ ना कुछ। हम ऐसा कुछ चाहते हैं जो संसार के सारे दुखों से मुक्त हों, और वो है मोक्ष।
भारतीय संस्कृति में जो पुरुषार्थ कहे गए हैं वो हैं चार: धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। प्रथम पुरुषार्थ है धर्म। धर्म क्या है? धर्म शब्द ध्रय धातु से व्युत्पन्न हुआ है। मुख्य अर्थ धारण करना, यानी धर्म का जो मुख्य अर्थ है वो है धारण करना या पालन करना। जिससे धारण किया जाए उसे धर्म कहते हैं। अर्थात जो श्रेष्ठ बनने के लिए आचरण करने की योग्य है, पालन करने की योग्य है, धारण करने की योग्य है, वही धर्म है। धर्म मनुष्य को सभ्य बनाने के लिए काम करता है, उसको मार्गदर्शन देता है, उसको मानवता सिखाता है। इसलिए भारत के प्राचीन मनीषियों ने कहा कि धर्मो रक्षति रक्षत, अर्थात सदा धर्म की रक्षा करो, वह तुम्हारी रक्षा करेगा। धर्म के माध्यम से व्यक्ति उन्नति करता है, एक डिसिप्लिन में चलता है और उसको इसके आधार पर अपने जीवन को आगे बढ़ाना होता है। द्वितीय पुरुषार्थ की यदि हम बात करें जो है अर्थ। जीवन संचालन में काम आने वाली सभी वस्तुएँ वो अर्थ कहलाती हैं। अर्थ शब्द ऋग धातु से उत्पन्न होता है, जिसका अर्थ गति होता है, अर्थात जिससे जीवन गतिमान होता है, जिससे जीवन चलता है, वही अर्थ कहलाता है। धर्म का मूल भी अर्थ ही माना गया है। भूमि, धन, विद्या, कला, कृषि और भी आजीविक जो भी हमारे जीवन को चलाने वाले यानी आजीविका संबंधित जितनी भी वस्तुएँ हैं उन सबको अर्थ में काउंट किया जा सकता है। धन संपदा अर्जित करने के लिए मानव को अपनी व्यक्तिगत सामर्थ्य का उपयोग करना चाहिए। ये बिल्कुल ठीक बात है। धन संपदा अर्जित करनी है तो मानवता के दायरे में रह करके धर्म का पालन करते हुए व्यक्तिगत रूप से अपनी सामर्थ्य का उपयोग करना चाहिए, किंतु यह अर्थ शुचितापूर्वक धर्म आचरण करते हुए अर्जित किया जाना ही श्रेष्ठ माना गया है। ऐसा हमारे यौगिक ग्रंथों में, हमारे और अन्य दर्शनों में हमें प्राप्त होता है। तीसरा पुरुषार्थ है काम।
काम का अर्थ है कामना, इच्छा। और आप सभी जानते हैं कि हर मनुष्य के मन में कोई ना कोई बड़ी इच्छा होती है, कोई छोटी इच्छा होती है, लेकिन सब कोई कामना से, इच्छा से परिपूर्ण रहते हैं। मनुष्य की एक ही महत्वपूर्ण इच्छा होती है, वो सबसे बड़ी इच्छा उसकी है कि वो सुखमय रहे, आनंदपूर्वक अपने जीवन को व्यतीत करे, जीवन यापन करे। उसे जिस जिस पदार्थ में सुख की अनुभूति होती है वह उसे प्राप्त करना चाहता है, और जिसे प्राप्त करने से दुख होता है, दुख की अनुभूति होती है, तो उसे छोड़ना चाहता है। समस्त सुख साधनों की जो इच्छा है वो काम के अंतर्गत आती है, और समस्त कामनाएँ, इच्छाएँ मनुष्य के लिए सुख की खोज का अंग है, जिन्हें वह जन्म से मृत्यु पर्यंत तक, यानी संपूर्ण जीवन भर चाहता रहता है। समस्त सुख साधन क्षणिक, इसके अतिरिक्त और उसे कुछ नहीं चाहिए, उसे सुख और आनंद चाहिए। लेकिन हमारे जीवन में बहुत सारी चीज़ें जिनको हम सुख मान करके जीवन व्यतीत करते हैं, क्या उन सभी चीज़ों के उपरांत कोई और भी ऐसी चीज़ की आवश्यकता है, किसी वस्तु की आवश्यकता है जिसमें परम सुख है? परम सुख का स्रोत तो वास्तव में परमात्मा है। अतः शास्त्रों में यह निर्देश है कि काम का उपयोग भी धर्म आधारित हो। काम का उपयोग भी ऐसे नहीं होना चाहिए। यदि आप धर्म के आधार पर काम का उपयोग करेंगे तो वह निश्चित रूप से केवल कामनाओं में अटक करके नहीं रहेगा, बल्कि उसके परम लक्ष्य मोक्ष तक उसको अवश्य पहुंचाएगा। अर्थ और काम का भोग मोक्ष की ओर ले जाने वाला होता है। तभी जब हम धर्म के साथ इन सब आचरणों का पालन करते हैं और फिर इस तरह से हम किसी भी तरह के अनंत दुख के सागर में नहीं डूबते। तीसरा जो काम की हमने बात की, जो बहुत ही महत्वपूर्ण पुरुषार्थ है, लेकिन ये बताया गया कि किस प्रकार हम धर्म के माध्यम से अपनी कामनाओं का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ सकते हैं, जो हमारा चौथा पुरुषार्थ है मोक्ष।
धर्मपूर्वक अर्थ व काम का उपयोग करते हुए मानव मोक्ष की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करता है। मोक्ष क्या है? मोक्ष का शब्दार्थ है बंधन मुक्त होना। और बंधन बंधन किसका है? बंधन है अविद्या का, अज्ञान का, जिससे मनुष्य बार बार जन्म मरण में आता जाता रहता है, फंसता रहता है। उपनिषदों की मूल शिक्षा भी यही है कि मनुष्य जन्म प्राप्त करता है तो किसी भी जन्म में उसको बार बार जन्म न लेना पड़े, जिस जन्म में उसने अपने लिए मोक्ष की बात सोची है, उसी जन्म में उसको आनंदमय परमात्मा के साथ प्राप्ति हो जाए, उसको पा लिया जाए और फिर उसको वापस इस संसार में न आना पड़े, यही मोक्ष है। मोक्ष की प्राप्ति का साधन मनुष्य को करना चाहिए और उसका साधन परम सुख, परमानंद वही है कि वह केवल परमेश्वर की सानिध्य प्राप्त करे, उसी में आनंद है। जीवन का परम लक्ष्य भी मोक्ष है, जो हमारी संस्कृति का, हमारे भारतीय ऋषि मुनियों ने जिन मार्गों का अनुसरण करते हुए अपने जीवन का जो अनुभव है वो दर्शनों के माध्यम से, शास्त्रों के माध्यम से हमको प्रदान किया है। यही हमारा सही लक्ष्य है। भारतीय संस्कृति में इसके साथ ही मनुष्य को जीवन जीने के लिए आश्रम व्यवस्था भी की गई है। हमारे ऋषि मुनियों ने मनुष्य के जीवन में जो एक इस तरह की व्यवस्था का पालन किया ताकि वो श्रेष्ठतम जीवन जी सके, उसमें आश्रम व्यवस्था की गई। जीवन के सभी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, व्यवहारिक एवं आध्यात्मिक आयामों का विकास किया जा सके, इसके लिए आश्रम व्यवस्था का निर्धारण हुआ। मनुष्य जीवन को सौ वर्ष की आयु मान करके उसे चार आश्रमों में विभाजित किया गया। प्रथम 25 वर्ष ब्रह्मचर्य आश्रम। ब्रह्मचर्य आश्रम शरीर, मन एवं बुद्धि विकास के लिए, ये मनुष्य के जीवन जहाँ से शुरुआत होती है बचपन और 25 वर्ष तक की इसकी अवस्था है, जिसमें ब्रह्मचर्य का पालन करना, गुरुजी के आश्रम में रहना, गुरुकुल में शिक्षा प्राप्त करना, शरीर मन बुद्धि का विकास होना इस आश्रम के अंतर्गत आता है। और जब वो परिपक्व हो जाता है तब द्वितीय आश्रम की बात आती है, जिसे गृहस्थ आश्रम के नाम से जाना जाता है। 25 वर्ष गृहस्थ आश्रम के हैं, जो पति पत्नी के रूप में धार्मिक रूप से नागरिकता का पालन करते हुए व्यतीत करने होते हैं और इसमें गृहस्थ आश्रम चलाना होता है। तृतीय 25 वर्ष फिर वानप्रस्थ आश्रम को दिए गए हैं। ये परमार्थ कार्य करने के लिए, परमार्थिक जीवन जीने के लिए, दूसरों की सहायता करने के लिए, संतों जैसा जीवन बिताने के लिए। और अंतिम जो 25 वर्ष हैं, चतुर्थ 25 वर्ष, ये संन्यास आश्रम के हैं, जो मोक्ष प्राप्ति की दिशा में जीवन जीने के लिए है। तो इस तरह से आश्रम व्यवस्था की गई। और यदि हम देखें ध्यान से तो द्वितीय जो 25 वर्ष हैं गृहस्थ आश्रम के, वो बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इसमें उसने गृहस्थ में रहते हुए उसको सभी का लालन पालन पोषण एक तरह से करना होता है। उसके दरवाजे पर कोई संत आए, कोई महात्मा आए, कोई अन्य आश्रित आए, किसी की ज़रूरत है कुछ मांगने वो आए, कोई याचक, तो वो सभी का पालन करता है, सभी को देता है। अब ये देखिए कितना महत्वपूर्ण है गृहस्थ आश्रम। यहाँ वानप्रस्थी भी आते हैं उसके पास, संन्यासी भी आते हैं और वो इन सभी को चलाता है। क्योंकि गृहस्थ आश्रम का नाम ही, हालांकि ये बड़ा एक स्ट्रगल टाइप का ये पीरियड है, क्योंकि बहुत स्ट्रगल करना होता है इस पीरियड में और उसको लालन पालन पोषण अपने परिवार का करना होता है और साथ में समाज का भी और राष्ट्र का भी ध्यान रखना होता है। तो हर तरह से ये आश्रम बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। यदि हम आगे बात करें, भारतीय शास्त्रों में साधन चतुष्टय की बात की गई है। ये भी हमारी संस्कृति के अंग के अंतर्गत है। हम देखें साधन चतुष्टय, ये है विवेक, वैराग्य, सठ संपत्ति एवं मुमुक्षुत्व। आइए पहले विवेक पर चर्चा करते हैं। विवेक, आध्यात्मिक दृष्टि से विवेक का तात्पर्य है नित्य नित्य वस्तु विवेक। विवेक से तात्पर्य नित्य वस्तु एकमात्र ब्रह्मा ही है, यानी जो भी कुछ सत्य है वह ब्रह्मा है, इसके अतिरिक्त बाकी सब असत्य है। समस्त जगत ये भी अनित्य है, अनित्य मिथ्या है। आचार्य शंकर ने विवेक चूड़ामणि में लिखा है, ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्यो विनश्यपि सोयम नित्या नित्य वस्तु विवेकः समुदायत। यानी ब्रह्म सत्यम जगन्न मिथ्येत्वरूपम विनिश्चय सोयम नित्य नित्य वस्तु विवेकः समुदायता। अर्थात ब्रह्मा सत्य है और बाकी सब माया से उत्पन्न है। विवेक एक तरह से एक ज्ञान है, बहुत बड़ा, जिसके माध्यम से संसार को, जगत को, परमात्मा को, इस विश्व ब्रह्मांड को सबको समझना है, सबको जानना है। और वास्तविकता यही मिलती है कि बाकी सब असत्य हैं, मिथ्या है और पार ब्रह्म परमेश्वर वही सत्य है। ऐसा निश्चय कर लेना ये विवेक है। ये आचार्य शंकर ने विवेक चूड़ामणि में लिखा है। हमारा अगला है वैराग्य। वैराग्य के विषय में कहा गया है कि इस लोक और स्वर्ग आदि दिव्य लोगों के भोगों की इच्छा का परित्याग कर देना वैराग्य है। वैराग्य का मतलब आचार्य शंकर लिखते हैं, तद्वैराग्यम जुगुप्सा या दर्शन श्रवण दिभि देह देव ब्रह्म प्रणयन्ते हन्यते भोग वस्तुनि। अर्थात देखे एवं सुने हुए भोगों को देह से लेकर ब्रह्म लोक पर्यंत संपूर्ण नाशवान भोग्य पदार्थों में जो घृणा बुद्धि है वही वैराग्य है। यानी कोई भी देखने से भी सुनने से भी किसी भोग की इच्छा जब ना हो, यानी सबका त्याग कर दिया जाए, वही वैराग्य है। वैराग्य के बाद फिर किसी चीज़ की इच्छा नहीं रहती। जो मुमुक्षु हैं वे वैराग्य भाव से उत्पन्न करके ही उसकी ओर बढ़ सकते हैं। यानी जो मोक्ष की कामना रखते हैं, जब तक वैराग्य नहीं होगा, इन चीज़ों से दूर नहीं भागेंगे, भोग विलास की चीज़ों से, तब तक उस दिशा में आगे नहीं बढ़ सकते, ऐसा वैराग्य में माना गया है। तो वैराग्य जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके पश्चात षट संपत्ति। षट संपत्ति जैसा कि नाम से ही आप समझ रहे होंगे, छह इसमें अलग-अलग नियम हैं। सम, दम, उपरति, तितिक्षा, श्रद्धा और समाधान।
शम, सम क्या है? शम मन का निग्रह करना, मन को बस में रखना, मार कर रखना। दम, दम क्या है? दम है बाह्य इंद्रियों का निग्रह। उपरति, उपरति का अर्थ है उपराम हो जाना, विरति हो जाना, वस्तु की प्राप्ति होने पर भी उदासीन भाव धारण कर लेना उपरति कहलाती है। तितिक्षा, समस्त कष्टों व कठिनाइयों को सहन करना, चाहे शीत हो, उष्ण हो, सुख हो, दुख हो, मान हो, अपमान हो, आदि द्वंद्वों को सहन करना तितिक्षा कहलाता है। तितिक्षा के विषय में आचार्य शंकर ने बहुत ही सुंदर लिखा है। शहनम सर्वदुःखानां प्रतिकारपूर्वकम चिंता विलप रहितम सा तितिक्षा निगदहते। अर्थात चिंता और शोक से रहित होकर बिना प्रतिकार किए सब प्रकार के कष्टों को सहन करना तितिक्षा कहलाता है। श्रद्धा, श्रद्धा क्या है? वेद, वेदांत एवं गुरु के कहे वाक्यों में दृढ़ निष्ठा एवं अटल विश्वास का नाम श्रद्धा है। यानी जो कुछ कह दिया उसको एज it is मान लिया जाए, वही श्रद्धा है। विश्वास उसी के माध्यम से होता है। तो इस प्रकार ये आपने यौगिक संस्कृति के अंतर्गत सबसे पहले पुरुषार्थ के विषय में जाना, पुरुषार्थ के साथ आश्रमों के विषय में जाना और फिर षट संपत्ति इसके विषय में जाना। हम उम्मीद करते हैं आपको ये समझ आया होगा और आपके जो टेक्स्ट में इस सबको बहुत ही ठीक से समझाया गया है, आप समझ पाए होंगे। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।